Shakti Processor का नाम सुन के आप लोगों को ये तो समझ में आ ही गया होगा कि ये कोई पक्का इंडियन बेस्ड processor होगा जो कि india में ही कुछ बना होगा। तो चलिए आज इसके बारे में जानते हैं। तो Shakti Processor india का पहला माइक्रो processor है जो कि फुल्ली india में बना हुआ है। अब इस आइडिया की शुरुआत अभी नहीं हुई है, काफ़ी टाइम लगा है। 2012 में इसकी शुरुआत हुई थी iit madras के अंदर। छोटा सा डिपार्टमेंट बना दिया गया था और उसमें ये पूरा काम चल रहा था processor का। अब इसे क्या होता है कि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये फुल्ली india में डिज़ाइंड है, india में मैन्युफैक्चर्ड, इसके जो छोटे-छोटे पार्ट हैं असेंबल हैं वो पूरे india में किए गए हैं, जो अंदर के पार्ट हैं वो भी पूरे india में ही बनाए गए हैं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। सो, अभी के हमारे जो स्मार्टफोन्स होते हैं वो डायरेक्टली चाइना या किसी और कंट्री से इंपोर्ट होते हैं, सीधे उसका चाहे इंटरनल पार्ट हो या आउटर पार्ट हो, तो वो पूरा इंपोर्ट होता है, बाहर की कंट्रीज से आता है। लेकिन कुछ सालों पहले जब ये एंड्रॉयड फ़ोन्स की शुरुआत हुई थी तो जो माइक्रोमैक्स कंपनी थी वो हमें जो फ़ोन बेचती थी तो वो मेड इन india नहीं होता था, ना उसका इंटरनल ना outer part made in India नहीं होता था। उस वो कई अदर कंट्रीज से, ताइवान से, चाइना से और दूसरी कंट्रीज से जो इंटरनल पार्ट्स होते थे, आउटर पार्ट होते थे, processor होता था, कैमरा होता था, बैटरी होती थी, जो भी इंटरनल पार्ट्स होते थे वो इंपोर्ट करती थी और असेंबल करा जाता था। मतलब उन सारी चीज़ों को एक साथ लाके जोड़ा जाता और फिर आपको वो माइक्रोमैक्स अपने नाम से बेचता था आपको फ़ोन। लेकिन अगर हम लोगों ने अपना खुद का processor बना लिया, हमारा जो Shakti Processor है उसमें और डेवलपमेंट हुआ और उसने इनोवेशन किया और, और इम्प्रूवमेंट होने लगा, तो हो, हो सकता है कि हमारे फ़ोन्स में शक्ति का processor लगा हो, लैपटॉप्स में शक्ति का processor लगा हो। isro और DRDO ने तो वैसे भी कह दिया है कि हम लोग इसी का processor आगे चल के कुछ सालों में यूज़ करेंगे और आपको कुछ सालों में देखने को मिल भी सकता है कि isro और DRDO पूरी तरह की तरीके से शक्ति का processor यूज़ करेगी, क्योंकि एक तो बजट में भी हमें सस्ता पड़ेगा, ऊपर से हमें जितने भी सिक्योरिटी एडवांटेजेस होते हैं वो भी मिल जाएंगे और इसमें हैकिंग का प्रॉब्लम भी नहीं रह जाएगा, क्योंकि चाइना और पाकिस्तान की तरफ से जो साइबर वॉर होती है जिसमें वायरस वायरस का ये लोचा रहता है कि वायरस भेज दिया जाएगा किसी सॉफ्टवेयर में तो वो हैक हो जाएगा, या वहाँ के इन्फॉर्मेशन किसी देश की इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ जाएगी, तो उसका ख़तरा भी हम थोड़ा सेफ जोन में रहेंगे हैकिंग के ख़तरे से। और DRDO ने भी ऐलान कर दिया है कि मतलब हम आने वाले कुछ सालों में जब Shakti Processor और डेवलप हो जाएगा तो हम उसे अपने डिफेंस में यूज़ करेंगे, क्योंकि जब नेशनल डिफेंस का सवाल आता है तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि देश की सुरक्षा में कि india में मेड इन india ही चीज़ों को यूज़ किया जाए, क्योंकि ये पूरी तरीके से मेड इन india रहेगा तो हमारे लिए एक नेशनल डिफेंस का भी सवाल शुरू हो जाता है और Shakti Processor बिल्कुल ब्रह्मास्त्र की तरह काम करेगा हमारे लिए। हम सभी जानते हैं कि जो processor होता, कोई भी processor होता है उसके अंदर कई सारे core होते हैं, कोई डुअल core होता है, कोई ऑक्टा core होता है, तो मतलब दो से ज़्यादा core होते हैं, चार होते हैं, एट core भी होते हैं। तो अब core का काम क्या होता है? core का काम होता है कि अलग-अलग कामों को करना। कोई मान लीजिए आप डाउनलोडिंग कर रहे हैं, कहीं किसी core से आप दूसरे काम कर रहे हैं, तो एक बार में आप दो दो तीन तीन चार काम कर सकते हैं, उसके लिए ज़्यादा core लगाए जाते हैं। और जितने ज़्यादा core किसी भी processor में होते हैं उसका मतलब होता है कि वो उतना ही ज़्यादा अच्छा, उतना ही ज़्यादा पावरफुल processor है, हायर काम करने के लिए बना हुआ है।
तो मतलब अब core का मतलब आपको समझ में आ चुका है। तो लेकिन जो shakti Processor है उसने जो core होते हैं उनको भी अलग अलग क्लासेस में डिवाइड कर रखा है। तो अब जो कोई core है उसका कम काम होगा, किसी core का ज़्यादा काम होगा और तीसरे core का और ज़्यादा काम होगा। तो जो shakti Processor है उसने जो अपने core हैं उनको मेनली तीन क्लासेस में डिवाइड कर रखा है। एक का ई क्लास है, दूसरे का नाम है सी क्लास और तीसरे का नाम है आई क्लास। अब ई क्लास का जो मेनली काम होता है वो एम्बेडेड क्लास होती है, तो उसका जो मेनली काम होता है तो वो थोड़ा कम पावर की होती है ई क्लास, जिसमें कम पावर का core होने की वजह से उसमें जो नॉर्मल काम होते हैं, दूसरा एप्लीकेशन जिनमें ज़्यादा पावर नहीं लगनी होती है, जो नॉर्मल काम करना होता है, थोड़े बहुत कैलकुलेशन करने होते हैं, जैसे कि हम फोटोकॉपी की मशीन होती है उनमें ई क्लास का core चल सकता है शक्ति का। वॉशिंग मशीन होती है हमारी, जो हमारा आवन होता है उसमें यूज़ हो सकता है, तो ई क्लास का core इसमें यूज़ हो सकता है। अब जो हमारा सी क्लास का core होता है वो जो हमारा फ़ोन होता है उसके लिए यूज़ हो सकता है। अब वो थोड़ा ई क्लास से आई सी क्लास वाला ज़्यादा पावरफुल है, अब उससे भी ज़्यादा पावरफुल हो जाता आई क्लास वाला। अभी तक प्रेजेंट में तो सी क्लास core पर अभी बन चुका है क्योंकि शक्ति ने अपना सी क्लास core प्रेजेंटेशन में दिखाया था, लेकिन अभी आई क्लास जो सबसे हायर क्लास वाला core होता है जो कि लगभग Computer में यूज़ होता है, Computer के जो प्रोसेसर्स होते हैं, जो लैपटॉप के प्रोसेसर्स होते हैं, उनमें आई क्लास processor यूज़ होता है, तो वो अभी नहीं आया है, लेकिन सी क्लास core आ चुका है। तो इसका मतलब है कि आगे चल के वो भी डेवलप हो जाएगा। जो हमारा शक्ति का processor था तो उसे हमने पूरा फैब्रिकेटेड देखा था, तो वो सबसे पहला 180 नैनोमीटर्स का नोट पे था, का पहला processor था, तो वो चंडीगढ़ में बना हुआ था, iit madras के द्वारा बनवाया गया था। तो उसे हम लोग कह रहे थे कि काफ़ी ये पुराना नोट का processor है और ये अभी यूज़ नहीं आएगा फ़ोन में। तो अभी हम लोग फ़ोन में यूज़ ही कहाँ कर रहे हैं, अभी तो हम सिर्फ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और वैसे भी अभी जो नॉर्मली हम लोग यूज़ करते हैं तो लगभग सेवन नैनोमीटर्स का नोड वाला processor रहता है। तो ये कई लोग कह रहे थे कि ये यूज़ नहीं आएगा, ये फालतू बहुत ओल्ड नोड processor है ये, तो ऐसा नहीं है। ये लो पावर के प्रोसेसर्स होते हैं जहाँ यूज़ होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा यूज़ हो सकता है। जैसे कि जो हमारी डिजिटल वॉचेस होती है, डिजिटल कैमरा होता है, उन सब चीज़ों में ये processor यूज़ हो सकता है। तो ऐसा नहीं कि ये बर्बाद जाने वाला है। जो हमारा एम्बेडेड क्लास होती है शक्ति की, उस पर ये बहुत ज़्यादा वर्क कर सकता है। और काफ़ी बड़ा मार्केट भी है इन सब चीज़ों का, डिजिटल वॉच का, वॉशिंग मशीन का, फोटोग्राफी मशीन का, तो ये बेकार नहीं जाने वाला है। मतलब india के इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री को बूस्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने इन लोगों के लिए स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी बना रखे हैं जिन पे इन लोगों को डाल दिया जाएगा। इसकी वजह से काफ़ी सारे टैक्सेस पे भी रिलैक्सेशन मिलेगा, तो इन लोगों को और एक तरह से india की इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में काफ़ी बूस्ट मिलेगा। अब वैसे भी जो processor इंडस्ट्री है, processor के काफ़ी सारे स्टार्टअप है, जैसे शक्ति है वैसे ही कई सारे शक्ति तो खैर iit madras के द्वारा एक आइडिया डेवलप किया गया था, लेकिन और भी कई सारे स्टार्टअप होते हैं processor के, तो उनको भी बूस्ट मिलेगा। और वैसे भी शक्ति ने काफ़ी सारा आगे चल के प्लान है कि सिक्सटी से सिक्सटी नैनोमीटर्स के नोट का एक processor बनाएंगे जो कि काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन को सेटिस्फाई कर सकेगा। सो मेनली अगर देखें तो ये processor जो होता है वो हार्डवेयर के अंदर आता है। तो india में हार्डवेयर की इंडस्ट्री इतनी बड़ी क्यों नहीं है? क्यों हमारे यहाँ लैपटॉप्स नहीं बनते, हमारे यहाँ फ़ोन नहीं बनते, हमारे यहाँ वॉचेस नहीं बनती इलेक्ट्रॉनिक्स की? हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स का जो हार्डवेयर का है वो इतनी बड़ी इंडस्ट्री नहीं है। वो इस वजह से क्योंकि जितना भी हमारा हार्डवेयर का था वो 2000 के बाद से ही लगभग डेवलप होना थोड़ा थोड़ा शुरू हुआ और अभी उसके हल्के हल्के रिजल्ट दिख रहे हैं। लेकिन उसके पहले क्या था, जो हमारे आज़ादी के बाद का समय था उसमें गवर्नमेंट ने ज़्यादा सर्विस सेक्टर में ध्यान दिया, तो सॉफ्टवेयर में जितने भी लोग होते थे वो बाहर अमेरिका चले जाते थे या दूसरी कंट्रीज़ में चले जाते थे, तो हमारे यहाँ कोई भी कंपनी अराइज ही नहीं हो पाती थी और हमारे यहाँ उतना ज़्यादा लोन भी नहीं मिलता था, एक तो मनी प्रॉब्लम भी रहती थी, तो इस वजह से हमारे हार्डवेयर इंडस्ट्री इतनी बड़ी नहीं हो पाई। और वो एक तो एजुकेशन सिस्टम में भी दिक्कत थी, हमारे यहाँ सॉफ्टवेयर पे तो ध्यान दिया जाता था लेकिन हमारे यहाँ हार्डवेयर पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता था, तो इस वजह से हमारे यहाँ कई सारे फ़ोन के अंदर जो कैमराज होते हैं वो नहीं बने, हमारे यहाँ जो डिजिटल कैमरा होते हैं, डिजिटल वॉचेस होती हैं, वो सब भी नहीं बनती हैं, तो ये processor तो फिर बहुत दूर की बात है। यही मेन प्रॉब्लम था जिसकी वजह से हमारे यहाँ ये चीज़ें नहीं बन पाई हैं। तो अगर हम लोग ध्यान दें तो इन सब चीज़ों का एक बहुत बड़ा मार्केट ही है पूरा, जो कि हम लोग आगे चल के कैप्चर कर सकते हैं। अभी ये shakti Processor तो एक शुरुआत है, लेकिन अगर shakti Processor आगे चल के और इनोवेट होता और इसमें डेवलपमेंट होता है तो आगे चल के हम काफ़ी बड़ा वर्ल्ड का मार्केट कैप्चर कर सकते हैं। तो आपको लगता है कि हम लोग ये shakti Processor को यूज़ करना चाहिए? अगर आपको लगता है कि इन सब चीज़ों को यूज़ करना चाहिए तो कॉमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।